नमस्कार दोस्तों, रिसेंटली खबर आई है कि यूरोप के अंदर काफी बड़ा नेचुरल गैस को लेकर क्राइसिस हो गया है। जो पूरा यूरोप है काफी हद तक रशिया के ऊपर डिपेंड करता है नेचुरल गैस को लेकर, लेकिन यहां पर आरोप जो है वो रशिया के ऊपर लगाया जा रहा है कि वो अपना एक जो नया पाइपलाइन है, आपने शायद सुना भी होगा नॉर्ड स्ट्रीम टू पाइपलाइन के बारे में, उसको जल्दी से लॉन्च कर दिया जाए। इसका आरोप रशिया के ऊपर लगाया जा रहा है और इसी की वजह से यूरोप के अंदर बोला जा रहा है कि गैस की क्राइसिस हो रखी है। इसके और भी कई सारे कारण हैं जो कि मैं आपसे डिस्कस करूंगा इस वीडियो के अंदर, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप StudyIQ.com विजिट कर सकते हैं, वहां से सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। चलिए देखते हैं सबसे पहले यहां पर हो क्या रहा है, हम इसकी चर्चा क्यों कर रहे हैं। यहां पर खबर यह आ रही है कि यूरोप के अंदर जो नेचुरल गैस है उसकी सप्लाई बहुत कम हो गई है, इनफैक्ट डेंजरसली शॉर्ट बताया जा रहा है। और स्पेशली बताया जा रहा है कि जितना ज्यादा कोल्ड विंटर देखने को मिलेगा उसकी वजह से जो यूटिलिटी बिल्स हैं वो और ज्यादा बढ़ते जाएंगे, क्योंकि जाहिर सी बात है विंटर जितना ज्यादा बढ़ेगा उसकी वजह से आपको और इलेक्ट्रिसिटी की आवश्यकता पड़ेगी और गैस की आवश्यकता पड़ेगी, और इसको इसकी वजह से जो इकोनॉमिक रिकवरी अब हमें देखने को मिल रही थी पैंडेमिक के बाद से, उसमें यहां पर प्रॉब्लम आ सकता है। अब यहां पर जो रशिया के प्रेसिडेंट हैं व्लादिमीर पुतिन, उन्होंने प्रॉमिस किया है कि यूरोपियन यूरोप देशों की जो गैस शॉर्टेजेस हैं उसको फुलफिल करने की वो कोशिश करेंगे, लेकिन अभी भी जो शॉर्ट सप्लाई है वो बना हुआ है, वो पूरी तरह से फुलफिल नहीं हो पाया है। और इसकी वजह से क्या हो रहा है, जो बिजनेसेस हैं वो उसका कॉस्ट जो है वो कस्टमर्स के ऊपर डालने की कोशिश कर रहे हैं। तो जाहिर सी बात है जो घरों घरों के बिजली के बिल हैं वो ज्यादा आएंगे, लोगों को ज्यादा प्राइस पे करना पड़ेगा। और यहां पर सबसे बड़ा जो चीज मैंने आपको बताया कि मॉस्को के ऊपर आरोप लगाया जा रहा है कि इस पूरे सिचुएशंस का वो ज्यादा फायदा उठाने की कोशिश कर रहा है। मतलब कि आरोप यह लग रहा है कि रशिया यहां पर जो गैस की सप्लाई है वो बढ़ा सकता है, लेकिन वो जानबूझकर नहीं बढ़ा रहा है, क्योंकि यहां पर बाल्टिक सी में एक, एक पर्टिकुलर पाइपलाइन बनाया गया है जो कि रशिया को डायरेक्टली कनेक्ट करेगा यूरोप के साथ, मैं बताऊं तो जर्मनी के साथ, और वहां से फर्दर गैस की सप्लाई हो सकेगी। तो आरोप यह लग रहा है कि रशिया जो है वो इस पाइपलाइन को जल्दी से स्टार्ट करना चाहता है, इसीलिए यहां पर जानबूझकर जो गैस शॉर्टेज है वो क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है। वो अभी जो गैस का पाइपलाइन बना हुआ है वो जर्मनी की जो रेगुलेटर है उसने अप्रूवल नहीं दिया है, जब वो अप्रूवल देंगे तभी यहां पर उसको स्टार्ट किया जाएगा। लेकिन दूसरी तरफ मैं बता दूं, यूक्रेन और यूएस और भी कई सारे जो देश हैं वो इसके खिलाफ हैं। वो क्यों है वो मैं आपको वीडियो में बताऊंगा, लेकिन यहां पर थोड़ा सा आगे आप जान लीजिए कि जो यूरोप है वो करीब 40% से ज्यादा रशिया के ऊपर डिपेंड करता है गैस के मामले में। जो नेचुरल गैस है वो इंपोर्ट कराता है, 40% डिपेंड करता है। अब आप समझ सकते हैं कि रशिया अगर उसकी सप्लाई को थोड़ा भी प्रॉब्लम क्रिएट करेगा तो उसका, उसका डायरेक्ट असर यूरोप के देशों में देखने को मिलेगा।
और देखिए यहाँ पर इनफैक्ट ये भी खबर आई थी, रशिया के द्वारा ये भी कहना था कि जो नया वाला हमने पाइपलाइन बनाया है उसके अंदर गैस ऑलरेडी फुल है, बस आपको अप्रूवल देने की आवश्यकता है और फिर यहाँ पर जो गैस से ट्रांसफर है वो यूरोप के देशों में किया जा सकेगा। तो आई होप कि इस चीज को आप लिंक कर पा रहे होगे। लेकिन सबसे पहला तो क्वेश्चन अब यहाँ पर यह आता है ना कि ऐसा क्या हुआ है अचानक से यूरोप के अंदर जिसकी वजह से गैस शॉर्टेजेस हमें देखने को मिल रही हैं। एक तो यह है कि कोल्ड विंटर की वजह से मैंने आपको बताया जो पहले का थोड़ा बहुत रिजर्व बचा हुआ था वो बहुत तेजी से खत्म हो रहा है, मतलब ऑलमोस्ट खत्म होने के कगार पर है। तो लगातार यहां पर सप्लाई की आवश्यकता पड़ी है। और होता क्या था कि गर्मी के सीजन में, जब अभी जस्ट जो समर खत्म हुआ है आपका, समर के सीजन में वो वापस से रिप्लेनिश कर दिया जाता था, मतलब कि जो रिजर्व वगैरह है उसको भर दिया जाता था। इस साल बताया जा रहा है कि वो रिजर्व फिल नहीं हो पाया है पूरी तरह से। क्यों? क्योंकि इसका एक और कारण था कि गर्मी भी बहुत ज़्यादा पड़ी थी और वहां पर एयर कंडीशनिंग हो गया, इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड हो गई, वो बहुत ज़्यादा हो गया था और इसी की वजह से यहां पर जो रिप्लेनिश करना था, वो फिल करना था वापस से रिजर्व को, वो नहीं हो पाया। इसके अलावा ये भी बताया जा रहा है कि जो रिन्यूएबल इलेक्ट्रिसिटी है वो भी कम प्रोड्यूस हुआ है क्योंकि विंड भी वहां पर थोड़ी बहुत कम हो गई है। मतलब ओवरऑल अगर आप कॉन्टेक्स्ट देखो तो क्लाइमेट चेंज की वजह से यहां पर कहीं ना कहीं जो खपत है गैस का वो ज्यादा देखने को मिला है, जो जनरेटर्स वगैरह हैं लोग ज्यादा चला रहे हैं और इसीलिए ये, ये आपको जो शॉर्टेज है वो देखने को मिलेगी। इसके अलावा कई लोग क्वेश्चन कर सकते हैं फिर यहाँ पर जो एलएनजी होता है, जो लिक्विड फॉर्म में नेचुरल गैस होता है, उसकी सप्लाई क्यों नहीं करा लेते? तो देखिए वो जो सप्लाई है वो ऑलरेडी काफी ज्यादा महंगा होता है क्योंकि शिप के माध्यम से आपको वो कराना होता है जो लिक्विड फॉर्म में नेचुरल गैस होता है। और वो भी मैं बता दूं कि इस बार क्या हुआ है कि एशिया के अंदर एशिया के अंदर बहुत ज़्यादा रिकवरी तेजी से हुई है और वहां पर लोगों ने डाइवर्ट कर लिया है, तो यूरोप को वो सप्लाई नहीं मिल पा रही है। और यहां पर एक चीज और बताया जा रहा है कि यूरोप के ज्यादातर जो देश हैं वो day to day spot pricing के बेसिस पर कॉन्ट्रैक्ट साइन करते हैं। देखो एक होता है स्पॉट स्पॉट प्राइस, आपने सुना होगा, स्पॉट का मतलब होता है कि करंट में कितना प्राइस है हम उसी के बेसिस पर आपसे खरीदते रहेंगे। और एक होता है आपने देखा होगा भारत कई सारे देशों के साथ जो लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट है वो कर लेता है, मतलब कि सपोज अभी मान लो क्रूड ऑयल चल रहा है सिक्सटी डॉलर के आसपास, मान के चलो सिक्सटी डॉलर है, तो यहां पर हम अगले एक साल के लिए हमने तय कर लिया कि आगे आने वाले समय में भले ही इसका प्राइस सिक्सटी से फोर्टी हो जाए या फिर सिक्सटी से हंड्रेड हो जाए, लेकिन हम यहाँ पर सिक्सटी डॉलर में ही कॉन्ट्रैक्ट साइन करेंगे। तो अभी आप देखो क्रूड ऑयल का प्राइस एटी फाइव डॉलर पहुंच गया, तो यहां पर फायदा किसको होगा? भारत को होगा। लेकिन ये चीज क्या है कि यूरोप के अंदर नहीं होता है, यूरोप के अंदर डे टू डे बेसिस पर। तो अभी क्या है कि नेचुरल गैस का प्राइस बहुत ज्यादा हो गया है, इसकी वजह से भी यूरोप में प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। रशिया के अंदर जो सबसे बड़ी कंपनी है जो इन सारी चीजों को कंट्रोल करती है, इसका नाम है गैसप्रोम। उन्होंने कहा है कि जो लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट है उस उसमें जो भी हमने एक्स्ट्रा यहां पर कुछ बोला था फुलफिल करने के लिए वो हम कर रहे हैं, लेकिन एडिशनल जो गैस हमें, हमें हम, हम कर सकते हैं वो यहां पर वो लोग नहीं कर पा रहे हैं। और, और जो व्लादिमीर पुतिन है उन सबका भी यही कहना है कि जो लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट वाले देश होते हैं उनको यहां पर फायदा होता है, लेकिन यूरोप जो है वो लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस पर काम नहीं करता। तो अब क्वेश्चन आता है कि ये जो पाइपलाइन की मैंने अभी आपसे बात की, नॉर्ड स्ट्रीम टू पाइपलाइन, ये यहां पर किस तरह से पिक्चर में आ जाता है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं करीब बारह सौ चौंतीस किलोमीटर का, ये आप देख सकते हो, ये रशिया है राइट साइड में ये पूरा, ये वाला पूरा पार्ट रशिया है। तो रशिया से अगर आप देखोगे तो नॉर्ड स्ट्रीम टू पाइपलाइन जो है वो आपका कंस्ट्रक्ट किया गया है, जो कि डायरेक्टली जर्मनी से जाकर मिलता है। और ये जो आप देख रहे हो ना, ये बाल्टिक सी है आपका, इसको ध्यान रखिएगा कौन से सी से गुजरता है, ये आपके exam में आ सकता है। तो Nord Stream two pipeline Baltic Sea से गुजरता है, रशिया से जर्मनी कनेक्ट करेगा और यहां से जो गैस आएगा फिर बाकी के यूरोप में दिया जा सकता है। ये ऑलरेडी बनाया गया है रशिया के द्वारा ताकि यूरोप में सप्लाई की जा सके। और इसका भी एक जियोपॉलिटिकल इंपॉर्टेंस है, वो क्या है, अभी के लिए अगर आप गैस पाइपलाइन देखोगे, अगेन यहां पर मैप आप अच्छे से देखिए, ये जो मैं रेड कलर का बना रहा हूं ये रशिया है इस, इस साइड, राइट साइड में, राइट। तो यहां से अगर आप देखोगे ना, रशिया और यूक्रेन का हमेशा आपको प्रॉब्लम देखने को मिलता होगा। ये आप यूक्रेन देख रहे हो, राइट। तो यूक्रेन से अभी क्या है ना कि कई सारी पाइपलाइन गुजरती हैं और यूरोप के अंदर जाती हैं, लेकिन क्योंकि यहां पर रशिया नहीं चाहता इसका यूक्रेन को फायदा हो, क्योंकि अब आप समझो अगर कोई पाइपलाइन यूक्रेन से गुजर रही है तो यूक्रेन को यहां पर फायदा होता है करीब टू बिलियन डॉलर के आसपास। तो अगर ये पाइपलाइन से गैस जाना बंद हो जाएगा तो यूक्रेन की अर्निंग खत्म हो जाएगी और उनको करीब दो बिलियन डॉलर के आसपास का नुकसान होगा, ट्रांजिट फी जो लगता है। तो रशिया चाहता है कि यूक्रेन को इसका फायदा ना हो, इसलिए उसने यहां पर ये जो नॉर्ड स्ट्रीम टू पाइपलाइन है वो यहां पर बना दिया है। और इसकी वजह से क्या है कि कुछ जो कंट्रीज हैं, जैसे कि जर्मनी की अगर आप बात करो, जर्मनी तो चाहता है कि हम इसको स्टार्ट कर दें क्योंकि जर्मनी को क्या लेना देना वहां पर चीजें क्या हैं, लेकिन अगेन यहां पर जो ह्यूमन राइट्स वायलेशन है, इन सारी चीजों को अगर आप देखोगे तो यूनाइटेड स्टेट्स हो गया, यूनाइटेड किंगडम हो गया, बहुत से देश जो है वो, वो यहां पर इसके अगेंस्ट हैं कि नॉर्ड स्ट्रीम टू पाइपलाइन नहीं होना चाहिए। और खुद जो यूक्रेन है वो भी इसके अगेंस्ट है, जहां पर पोलैंड हो गया, पोलैंड भी इसके अगेंस्ट है कि नॉर्ड टू को स्टार्ट नहीं करना चाहिए क्योंकि इनको जो रेवेन्यू आता है इधर से जो गैस गुजरता है वो बंद हो जाएगा एक प्रकार से। और यूनाइटेड स्टेट्स का तो ये भी कहना है कि इस पाइपलाइन की वजह से, ये जो नॉर्ड टू स्ट्रीम पाइपलाइन है, इसकी वजह से जो यूरोप के देश हैं वो और भी ज्यादा डिपेंडेंट हो जाएंगे रशिया के, रशिया के ऊपर, और यूनाइटेड स्टेट्स इस चीज को लेकर कभी नहीं चाहेगा। इनफैक्ट जो बोरिस जॉनसन है, अभी रिसेंटली उनका बयान भी आया था और उन्होंने ये कहा था कि जो यूरोपियन कंट्रीज हैं उनको, उनके पास दो चॉइस है। एक तो यह है कि जो इतना बड़ा पाइपलाइन बनाया गया है, जायंट न्यू पाइपलाइन, उसको अपना लें, या फिर जो पीस एंड स्टेबिलिटी लानी चाहिए, हमें यूक्रेन की सहायता करनी चाहिए, हमें वो करना पड़ेगा। मतलब बोरिस जॉनसन एक प्रकार से यूक्रेन के साथ हैं कि हमें इस पाइपलाइन को अलाउ नहीं करना चाहिए। बहुत सारे एनालिस्ट का यह कहना है कि हो सकता है कि नॉर्ड स्ट्रीम टू पाइपलाइन से जो गैस है उसको हो सकता है शायद अलाउ कर दिया जाए क्योंकि क्राइसिस को देखते हुए, और यहां पर यूक्रेन और बाकी देशों को प्रॉमिस कर दिया जाए कि इस पाइपलाइन से जो गैस आता है वहां पर हम उसकी संख्या बढ़ा देंगे, मतलब यूक्रेन को भी यहां पर ज्यादा फायदा हो जाएगा और ये जो नॉर्ड टू वाला है वो भी स्टार्ट हो जाएगा। तो इस तरह का कुछ हो सकता है, ऐसा कुछ यहां पर एक्सपर्ट्स का कहना है, लेकिन वो अभी अभी हमें आगे देखना पड़ेगा, कोई भी चीज की श्योरिटी नहीं है। लेकिन एक और क्वेश्चन यहां पर आता है कि क्या रशिया ने जानबूझकर जो गैस की सप्लाई है एग्जिस्टिंग पाइपलाइन से क्या उसको कम कर दिया है, क्योंकि अगर आप यहां से सप्लाई ज्यादा कर सकता है रशिया, कई लोगों का कहना है, लेकिन रशिया जानबूझकर सप्लाई ज़्यादा नहीं बढ़ा रहा है ताकि यहाँ पर शॉर्टेज हो और एक प्रकार से ये जो नॉर्ड स्ट्रीम टू ये जो पाइपलाइन है वो यहाँ पर स्टार्ट हो सके। तो ये भी यहाँ पर कई लोगों की चाल बताई जा रही है। लेकिन जो गैसप्रॉम है, जो रशिया की कंपनी है, उनका कहना है कि देखिए हम इस तरह की चीज़ें नहीं कर रहे हैं, जो भी हमारे साथ कॉन्ट्रैक्ट है वही हम कर रहे हैं और हमारा कोई मकसद नहीं है कि गैस के प्राइस को एकदम बहुत ज़्यादा हाई कर दिया जाए या फिर बहुत कम कर दिया जाए। जो वेल बैलेंस चीज़ें हैं हम उसी के साथ चलेंगे। तो दोनों का अलग यहाँ पर आपको मत देखने को मिलेगा। इसके अलावा मैं आपको एक और प्रॉब्लम बताता हूँ। प्रॉब्लम क्या है कि बेलारूस की तरफ से थ्रेट दिया जा रहा है। अब आपको पता होगा यहाँ पर जो बेलारूस है, ये जो देश है जो कि रशिया के साथ बॉर्डर शेयर करता है, ये रशिया के साथ काफी क्लोज है और बेलारूस में इस समय आपने देखा होगा बहुत सारे टेंशन्स देखने को मिल रहे हैं। वहां के जो प्रेसिडेंट हैं अलेक्जेंडर लुकाशेंको, आपने देखा होगा वहां पर काफी अत्याचार किया जा रहा है, ह्यूमन राइट्स का वॉयलेशन किया जा रहा है और इसकी वजह से जो यूरोप के देश और बाकी यूएस वगैरह उन्होंने सैंक्शंस लगा दिया है बेलारूस के ऊपर। तो बेलारूस इस समय क्या कर रहा है, माइग्रेंट्स का इस्तेमाल कर रहा है, एक, एक प्रकार से जो प्यादा होता है ना उसकी तरह माइग्रेंट्स को इस्तेमाल कर रहा है ताकि उनको यहां पर भेजा जा सके। और फर्दर यहां पर बेलारूस ने कहा है कि अगर आप हमारे ऊपर सैंक्शंस लगाओगे तो हम जो गैस आता है, गैस गुजरता है इधर से, हम उसको भी रोक देंगे। लेकिन यहां पर भी कुछ लोगों का, एक्सपर्ट्स का कहना है कि बेलारूस ऐसा शायद नहीं करेगा, क्योंकि अगेन बेलारूस भी यहां पर जो अर्निंग्स होती हैं गैस का जो ट्रांजिट फी लिया जाता है उससे बेलारूस को बहुत फायदा होता है। तो देख, देखना होगा। लेकिन अगेन यहां पर भी आपको इसका कनेक्शन होगा कि जो बेलारूस है वो भी थ्रेटन कर रहा है कि हम यहां पर गैस जो है उस, उसकी सप्लाई रोक सकते हैं, क्योंकि अगेन यहां से वो गुजरता है। तो फाइनली यहां पर कंक्लूजन में क्या चीजें निकल सकती हैं, देखिए ये जितने भी टेंशन देखने को मिल रहे हैं, क्राइसिस देखने को मिल रहा है, इसकी वजह से एक बात तो तय है, अब सूनर और लेटर यहां पर जो इसका प्राइस है वो आपको घरों में, बिजनेसेस में as a form of electricity charges, gas charges के फॉर्म में देखने को मिलेगा और काफी ज्यादा हाई प्राइस हो जाएगा नेचुरल गैस का। यूरोपियन कमीशन जो यूरोपियन यूनियन के एग्जीक्यूटिव आर्म है, उन्होंने यहां पर कहा है कि ये फर्दर स्पायरलिंग इफेक्ट हो सकता है और इसकी वजह से क्या होगा कि जो कंज्यूमर और ज्यादा स्पेंड कर सकता था बाकी प्रोडक्ट के अंदर, उसका कुछ पैसा इधर डाइवर्ट हो जाएगा गैस में स्पेंड करने में, और इसकी वजह से जो इकोनॉमिक रिकवरी और बिजनेस इन्वेस्टमेंट है उसका माहौल खराब हो सकता है। यूरोप का जो असर हुआ है, यूरोप के अंदर जो भी प्रॉब्लम हो रहा है उसका कुछ असर आपको यूएस के अंदर भी धीरे-धीरे देखने को मिलेगा और जो प्राइस राइज है वहां पर हो सकता है। तो अगेन ये इस क्राइसिस को थोड़ा सा जल्द से जल्द सुधारने की आवश्यकता है, क्योंकि अगर यूरोप यूएस के अंदर इसकी वजह से दिक्कत होगा तो डेफिनेट सी बात है, ऐसा नहीं है कि भारत में कोई बहुत खुशहाली आ जाएगी, यहां पर भी आपको उसका असर देखने को मिल सकता है। तो ये पूरा क्राइसिस था दोस्तों। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि एग्जैक्टली यूरोप में गैस क्राइसिस क्या चल रहा है। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या आप बता सकते हैं कि ओशंस के अंदर जो ओशन होता है, समुद्र के अंदर जो टेम्परेचर डिफरेंस की वजह से एनर्जी प्रोड्यूस होता है उसको आप क्या कहते हो? ठीक है, ओशन के अंदर टेम्परेचर डिफरेंस की वजह से जो एनर्जी प्रोड्यूस होता है उसको आप क्या कह सकते हैं? इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ, स्टोरीज के फॉर्म में आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.